Hello everyone, welcome to Commerce Studies. Today our topic is capital gain, its types and what are the various exemptions uh, that are available for capital gain under Income Tax Act. तो इस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले गाइज अब इनकम टैक्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो थ्रेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है रेजिडेंशियल स्टेटस। उसे हमने कंप्लीट कर, कर लिया था। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो एक बार प्लेलिस्ट से जाके उस वीडियो को चेक कर लेना। आज हम इस वीडियो में जो डिस्कस करेंगे Capital Gain और उसके types और उसकी exemptions को। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। First of all capital gain क्या होता है? देखो, uh, सबसे पहले Capital Gain को समझने के लिए हमें कैपिटल एसेट्स को समझना पड़ेगा। कैपिटल एसेट्स क्या हैं? देखो हमारे इनकम टैक्स एक्ट में, uh, अगर मैं इन सारे कंटेंट को ना पढ़ूँ, अगर ऐसे ही आपको बताऊँ तो हमारे इनकम टैक्स एक्ट में देखो जो हमारी इनकम है, अब कोई पर्सन है उसे उसने कुछ शेयर्स ले रखे हैं, कोई पर्सन है उसने कोई प्लॉट ले रखा है, तो उसने उस जब उसे प्लॉट को या उस शेयर्स को जब सेल किया तो उसे कुछ अर्निंग होती है, तो उन उस अर्निंग को हम कहाँ पे शो करते हैं? उस अर्निंग को हम शो करते हैं Capital Gain हेड के अंदर, right. PGBP, capital gain, salary और हाउस प्रॉपर्टी और अदर हेड जो इनकम टैक्स में अलग अलग हेड्स होते हैं, उसमें से इस तरह की इनकम को हम कहाँ पे शो करते हैं? इस तरह की इनकम को हम शो करते हैं कैपिटल, कैपिटल गेन हेड के अंदर, राइट। तो कैपिटल एसेट्स क्या होते हैं, सबसे पहले हम इसको डिस्कस करेंगे। कैपिटल एसेट होता है कि कोई भी अगर मान लो कोई भी पर्सन है, किसी, किसी के पास कोई प्रॉपर्टी है, कोई शेयर्स हैं या कुछ भी है जो किस पर्सन के पास है, तो उसे हम कैपिटल एसेट्स बोल देते हैं। लेकिन इनकम टैक्स में स्पेशली मेंशन किया गया है कि ये वाली एसेट्स को हम कैपिटल एसेट्स नहीं मानेंगे। तो ये कौन सी एसेट्स हैं? First of all first asset है कोई भी स्टॉक इन ट्रेड है, रॉ मटीरियल है, तो उसे हम कैपिटल एसेट नहीं मानेंगे। या फिर कोई पर्सनल इफेक्ट की चीज़ें हैं, लेकिन ज्वेलरी जो है उसे हम कैपिटल एसेट मानते हैं। बाकी जितनी भी पर्सनल इफेक्ट की चीज़ें हैं जैसे फर्नीचर है या कोई और फर्नीचर है या आपके घर पे कोई फर्नीचर पड़ा है या ऐसी कोई चीज़ है जिसको सेल करके आपको कोई अर्निंग हुई है, तो उसे हम उस पर हम टैक्स नहीं कैलकुलेट करते हैं। लेकिन अगर ज्वेलरी है या उन बाकी सारी चीज़ें हैं ज्वेलरी, तो उस केस में हम उस पर टैक्स कैलकुलेट करते हैं, उस पर हम Capital Gain कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट is agriculture land है, अगर वो रूरल इंडिया में सिचुएटेड है तो वो भी कैपिटल एसेट्स में नहीं आती, बट लैंड जो है वो इस एरिया में नहीं होनी चाहिए, जो इन एरिया यहाँ पे मैंने स्पेसिफाई किया हुआ है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट है कोई भी गोल्ड बॉन्ड है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू की है, जो स्पेशल बियरर बॉन्ड है, या फिर कोई गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड है जो गोल्ड डिपॉजिट स्कीम के अंडर आते हैं, तो इस तरह के जो बॉन्ड्स होते हैं वो भी आ, हमारे कैपिटल एसेट्स के अंदर नहीं आएँगे। नेक्स्ट है अगर हम इसमें एक बार बार एक टर्म यूज़ करते हैं, वो हम यूज़ करते हैं ट्रांसफ़र। क्या होता है ट्रांसफ़र? मीन्स जब भी आपने किसी कैपिटल अपने एसेट्स को सेल कर दिया तो वो ट्रांसफ़र है, बट ये सारी चीज़ें ट्रांसफ़र नहीं मानी जाती हैं, जैसे एच यू एफ ने कोई पार्टीशन की है लिक्विडेशन के टाइम पे, या कोई किसी को एज ए गिफ्ट आपने अपनी प्रॉपर्टी दे दी है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ट्रांसफ़र में नहीं मानी जाती। जैसे अमेलगामेशन के टाइम पे आपने कोई एसेट ट्रांसफ़र किया, कोई बॉन्ड को कन्वर्ट किया, तो इस तरह की चीज़ें जो है वो ट्रांसफ़र में नहीं आती हैं, राइट। तो पहले इस क्वेश्चन को डिफाइन करने के लिए आप कैपिटल एसेट्स के बारे में लिखोगे, फिर आप डिफाइन करोगे कि कौन सी चीज़ें कैपिटल एसेट्स में आती हैं और कौन सी चीज़ें नहीं आती हैं, राइट। I think आपको ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट is कि what are the types of capital gain. Types of capital gain means here, uh, इस, इसको समझने से पहले आपको, uh, पहले शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स को समझना पड़ेगा। तो शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स कुछ होती हैं, कुछ लॉन्ग टर्म होती हैं। शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स वो वाली कैपिटल एसेट्स होती हैं, uh, जैसे कि फर्स्ट मैंने यहाँ पे लिखा है कि किसी कैपिटल एसेट्स को, किसी भी एसेट को अगर आपने थर्टी सिक्स मंथ अपने पास रखा है तो उससे अगर आपको कोई अर्निंग हो रही है बाद में, तो उसे हम शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स मानते हैं। अगर किसी एसेट को अपने पास आपने बारह महीने रखा है, जैसे कि ये वाली एसेट, जैसे कि कोई सिक्योरिटी, कोई शेयर्स, तो आपको अगर आपने उनको ट्वेल्व मंथ अपने पास रखा हुआ है तो उसे हम क्या मानेंगे, शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स। ऐसे ही कुछ एसेट्स हैं जिनके केस में ये टाइम पीरियड ट्वेंटी फोर मंथ हो जाता है। नेक्स्ट is, अगर इस टाइम पीरियड से ज़्यादा आप किसी चीज़ को रख लेते हो तो उसे हम कह देते हैं long term capital assets. Next is, अब short term capital assets, capital gain और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। अब शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का मतलब है जब आप शॉर्ट टाइम पीरियड पे कुछ एसेट्स को अपने पास रख के उसको शॉर्ट टाइम पीरियड में सेल करते हो तो उसका गेन कैसे निकाला जाता है। कैपिटल गेन यहाँ पे एक तरह से प्रॉफिट ही होता है। जैसे आपके पास कोई प्लॉट था, वो प्लॉट आपने टेन लाख का लिया था उस टाइम पे और अब आपने उस प्लॉट को ट्वेंटी लाख का सेल कर दिया, तो आपको कितना प्रॉफिट हुआ? आपको टेन लाख, टेन लाख का प्रॉफिट हुआ। टेन लाख का लिया था, ट्वेंटी का सेल कर दिया तो टेन लाख का प्रॉफिट हुआ। तो टेन लाख का जो प्रॉफिट है उसे हम शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन कह देंगे। बट अगर वो शॉर्ट टाइम पीरियड में आपके पास रहा है तो इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, जैसे जितनी अमाउंट आपको मिली है जब आपने सेल किया तो पूरी अमाउंट हम यहाँ पे लिखेंगे। उस अमाउंट उसको सेल करते टाइम अगर आपने कोई खर्चा किया तो वो आप यहाँ से माइनस कर लोगे। उसके बाद उसकी कॉस्ट कितनी थी उसे हम माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या है, कैपिटल गेन आ जाएगा। नेक्स्ट है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन भी ऐसे ही कैलकुलेट होता है, लेकिन उसमें क्या है, हम इंडेक्स्ड कॉस्ट लेते हैं। इंडेक्स्ड कॉस्ट का क्या मतलब हुआ कि जैसे यहाँ पे आप कॉस्ट ले रहे हो कि मैंने कोई प्लॉट दस लाख का लिया था तो उस टाइम जो इंडेक्स चल रहा था वो हंड्रेड चल रहा था, तो अभी कितना इंडेक्स चल रहा है वन ट्वेंटी। सपोज वन ट्वेंटी नहीं है लेकिन वैसे एग्जांपल ले रहे हैं हम, अगर वन ट्वेंटी चल रहा है तो उसके अकॉर्डिंग अब दस लाख की क्या वैल्यू हो चुकी है, तो उस वैल्यू को आप यहाँ पे कॉस्ट में माइनस करोगे। तो हर जगह पे आप इंडेक्स्ड कॉस्ट लेते हो, यहाँ पे जो कॉस्ट है आप इंडेक्स्ड वाली लोगे। ये तो कंसिडरेशन होगी जो फुल यहाँ पे आपको जितनी अमाउंट सेल के टाइम मिली है वो लिखोगे, और यहाँ पे इंडेक्स्ड कॉस्ट माइनस की जाती है, बाकी सेम होता है।
I think आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। पहले हमने किया Capital Gain क्या है और कैपिटल एसेट्स क्या है, और उसके बाद में कैपिटल शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म Capital Gain भी होता है। नेक्स्ट है कुछ एग्जाम्पशंस हैं जो हमें Capital Gain के अंडर मिलती हैं। Exemption में हमारी सबसे इंपॉर्टेंट Exemption जो है सेक्शन 54 की है। सेक्शन 10 की एग्जाम्पशंस हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम सेक्शन 54 की जो Exemption है उनको डिस्कस करेंगे। सेक्शन 54 में हमें कुछ एग्जाम्पशंस मिलती हैं। Exemption का मतलब होता है कि हमें कुछ Capital Gain होते हैं जिन पे टैक्स नहीं देना पड़ता। ये कौन कौन से Capital Gain है, आपको ना ये एक चार्ट को समझना होगा, उसके बाद में आपको सारी क्लियर हो जाएंगी। उसके बाद सिर्फ आपको ये हेडिंग्स लर्न करने हैं, बाकी आप ये चार्ट ही हर एक में बनेगा, बस थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस होंगी। क्लियर आ तो आप इसको ध्यान से समझिएगा, इसको एक बार छोड़ दीजिए, आप एक बार सिंपल टर्म में समझिए, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे कि Capital Gain on the transfer of residential house property. जैसे मान लो आपके पास कोई घर है, आपके, आपने अपना घर सेल कर दिया, तो सेल करके आपको कोई अमाउंट मिलेगी, राइट। जो आपको अमाउंट मिलेगी वो अमाउंट अगर आपने नया प्लॉट लेने में या नया घर लेने में लगा दी, तो आप नया घर ले लिया उसी प्लॉट, उसी अमाउंट से आपने, तो आपको उस, उस घर पे मतलब उस अमाउंट पे टैक्स नहीं देना पड़ेगा। I repeat कि जैसे आपने अपना घर 10 लाख का बेचा, 10 लाख के बाद वही सारी अमाउंट आपने विद इन, uh, 2 ईयर नया घर खरीद लिया उसी अमाउंट से, तो उस सिचुएशन में आपको उस दो, 10 लाख की जितने का भी आपने घर बेचा उस पर टैक्स नहीं देना पड़ेगा। लेकिन क्या है कि आपने नया घर खरीदना है तभी आपको एग्जाम्पशंस मिलेगी। और एक इसके साथ एक और कंडीशंस भी होती है कि जैसे अगर आपने नया घर लिया, अगर नया घर भी आप 3 साल के बीच बीच में सेल कर देते हो तो वो आपको जितनी भी अमाउंट आपने एग्जेम्प्ट करवाई है उस पर टैक्स लगता है, राइट। तो यही चीज़ें हमने यहाँ पे लिखी हुई हैं, जैसे कि who can claim, एक कोई भी इंडिविजुअल बंदा या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज को क्लेम कर सकती है। नेक्स्ट है विच एसेट एलिजिबल, कोई भी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी अगर आपने ट्रांसफ़र की है तो इसके लिए आप एलिजिबल हो। Next is which asset tax पे, tax payer acquire to get the benefit, कौन सी उसे नई एसेट लेनी पड़ेगी सेल करके, कौन सी लेनी पड़ेगी, सेम ही रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी ही उसे लेनी पड़ेगी, या तो परचेज करनी पड़ेगी या कंस्ट्रक्ट करवानी पड़ेगी। नेक्स्ट है कितने टाइम में लेनी पड़ेगी, या तो 2 साल के अंदर अंदर, जैसे आज आपने अपना घर सेल किया उसके 2 साल के अंदर अंदर आपको नया घर ले लो, ले लेते हो अगर आप, तो आपको टैक्स नहीं देना पड़ता। अगर आप कंस्ट्रक्ट करवा रहे हो तो आपको टाइम पीरियड ज़्यादा दिया हुआ है, वो है 3 ईयर्स। नेक्स्ट है आपको कितनी एग्जाम्पशंस मिलेगी, या जितनी आप उस नई एसेट में इन्वेस्ट कर देते हो या जितना Capital Gain है, जो लोअर अमाउंट होगी वो आपके लिए एग्जाम्प्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है revoke of exemption. Revoke of exemption का मतलब है कि कब आपको Exemption पे आपको टैक्स देना पड़ेगा, कब, जब अगर सपोज करो आपने नया घर जो लिया है वो 3 साल के पहले ही सेल कर दिया तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, राइट। तो ये चीज़, ये थी फर्स्ट Exemption अब कि अगर Capital Gain on the transfer of residential house property की अगर आपने अपना घर ट्रांसफ़र किया है तो उस केस में, केस में Capital Gain पे आप कैसे एग्जाम्पशंस ले सकते हो। Next is Capital Gain on the transfer of self cultivated agriculture land in rural area. Same to same वही, वही चीज़ इसमें है कि अगर आपके पास कोई एग्रीकल्चर लैंड है, आपने उसे सेल किया है और उसी अमाउंट से जितनी सेल, सेल करके आपके पास अमाउंट आई है उसी अमाउंट से आपने कोई नई प्रॉप-, नई एग्रीकल्चर लैंड बाय कर ली है तो आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा पर जो आपने नई चीज़ ली है वो दो साल के अंदर अंदर ली हो और जो नई एसेट ली है वो आपने मतलब नई जो एग्रीकल्चर लैंड ली है उसको सेल नहीं करना थ्री ईयर्स तक, तो आपको ये बेनिफिट मिलेगा। नेक्स्ट हमारे पास अमाउंट है capital gain on the compulsory acquisition of land and building forming the part of industrial undertaking. मान लो अगर आपको कोई कैपिटल गेन अराइज हुआ कंपल्सरी एक्वायर करने की वजह से, ये बिल्डिंग फॉर्मिंग पार्ट अगर कोई गवर्नमेंट आपका कोई चीज़ ले लेती है तो उस सिचुएशन में भी सेम ही कंडीशन है कि अगर कोई भी टैक्स पेयर इसे क्लेम कर सकता है। नेक्स्ट स्पेसिफिक एसेट, अगर मान लो गवर्नमेंट ने उसे कंपल्सरी एक्वायर कर लिया है तो वो नई एसेट को दो साल के अंदर अंदर नई नया बाय कर लेगा और जो न्यू एसेट वो क्या बाय करेगा, लैंड एंड बिल्डिंग ही बाय करेगा फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज। और टाइम पीरियड क्या है, थ्री ईयर्स है। How much is exempted, same जो हमने पहले किया लोअर अमाउंट। एंड रिवोक है, अगर आप तीन साल से पहले सेल कर देते हो तो वो आपको जितना भी आपको एग्जेम्प्ट किया था उस पर टैक्स देना पड़ेगा। राइट। नेक्स्ट is capital, आप साथ साथ इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और मेन है कि आपने ये हेडिंग्स लर्न करनी है, बाकी कुछ चीज़ें सिमिलर सिमिलर भी हैं इनमें। Next is capital gain on the transfer of long term capital asset being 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 land और बिल्डिंग और बोथ। अगर आपने कोई long term capital asset transfer की लैंड एंड बिल्डिंग या कोई और चीज़, तो उस सिचुएशन में आपको सेक्शन 54 ईसी के अंदर डिडक्शन मिल जाती है। लेकिन आपने उस चीज़ लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट को सेल करने के बाद जो आपके पास मनी आई है उससे आपने ये चीज़ें एक्वायर की हों, जैसे कि National Highway Authority of India, rural electrification या पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की ही नई एसेट्स अगर आपने बाई की हैं कैपिटल एसेट्स, तो ही आपको एग्जेम्पशंस मिलेंगी। नेक्स्ट टाइम पीरियड क्या है, सिक्स मंथ के अंदर अंदर आपने एक्वायर कर देनी है और जो नई एसेट एक्वायर की है वो आपने तीन साल तक आगे सेल नहीं करनी है। Next next is capital gain on the transfer of long term capital asset other than the house property. House property के अलावा अगर आपके पास कोई और कैपिटल एसेट है तो सेम टू सेम वैसे ही चीज़ें लिखनी है, लेकिन इसमें Exemption के लिए आपको थोड़ी सी ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा कि investment in the new asset divide by net sale into capital gain, इतनी अमाउंट एग्जेम्प्ट होती है, बाकी के ऊपर टैक्स लगता है। Next is capital gain arising on the transfer of asset in case of shifting of undertaking from from urban to rural area. अगर आप urban to rural area shift हो रहे हो उसकी वजह से आपको कोई कैपिटल गेन आपको मिला है तो सेम टू सेम वही है कि अगर आप नई उस कैपिटल गेन की अमाउंट से नई कोई चीज़ बाय कर लेते हो, नया प्लांट एंड मशीनरी खरीद लेते हो तो आपको Exemption मिल जाएगी। लेकिन टाइम पीरियड क्या है कि नया जो आपने खरीदा है उसको थ्री थ्री ईयर्स तक आप नहीं सेल करोगे। Next is capital gain on transfer of asset in case of shifting of industrial undertaking from urban area to special economic zone. अगर आपने अपनी अंडरटेकिंग को शिफ्ट किया है अर्बन एरिया से स्पेशल इकोनॉमिक जोन, उसकी वजह से आपको कोई कैपिटल गेन अराइज हुआ है तो सेम टू सेम वही चीज़ें आपने सारी इसमें भी लिखनी है कि नई एसेट एक्वायर करनी है और नई एसेट जो है वो तीन तीन साल तक आपने अपने पास रखनी है, अदरवाइज अगर आप नहीं रखते तो आपको सारी अमाउंट पे टैक्स देना पड़ेगा। तो गाइज अगर आपको ये क्वेश्चन आता है कि कैपिटल गेन क्या है, कैपिटल गेन तो इसमें आप ये सारी चीज़ें लिखोगे। उसके बाद में नेक्स्ट आप लिखोगे कि कौन long term short term capital gain होता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सेक्शन टेन में कुछ तीन एग्जाम्पशंस हैं, ये सिर्फ कुछ लर्न करने वाली हैं तीन एग्जाम्पशंस, आपने इसको पढ़ लेना कि इनकम अगर कोई सेल करके शेयर से हुई है या फिर कंपलसरी एक्विजिशन से हुई है या फिर कोई अंडरटेकिंग, इसका आप स्क्रीनशॉट लेके इसको रीड कर लेना। और जो ये सारी Exemption है ये मैंने आपको डीपली समझा दी है क्योंकि ये वाली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इन एग्जाम्पशंस को यहाँ पे लिख सकते हो। I think आपको ये टॉपिक क्लियर होगा होगा। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप, अ, क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स, अ, कमेंट बॉक्स में डाल देना ताकि मैं आपको वहाँ पे आंसर कर पाऊँ। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। और अब नेक्स्ट जो टॉपिक है हम अब इसमें डिस्कस करेंगे ग्रेचुटी और अदर क्वेश्चन जो फाइव मार्क्स के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Thank you everyone.